मनसा गाव में एक लोहार राम गुपाल रहता था उसका एक भरा पूरा परिवार था जिसका लालन पालन करने के लिए उसे कई बार दिन रात मेहनत करने पड़ती थी रोज की तरह आज भी काम पर जाने से पहले राम गुपाल ने अपना खाने का डबा बादने के लिए अपनी पत्नी से कहा पत्नी जब डबा लेकर आई तो राम गुपाल ने कहा मुझे आज आने में देर हो जाएगी शायद मैं रात को ही आऊँ इतना कहकर राम गुपाल अपने काम के लिए निकल पड़ता है अब काम पर जाने का जो रास्ता था वो एक जंगल से होका गुजरता था वहाँ जैसे ही राम गुपाल पहुचा उसे कुछ आवाजे सुनाई दी जैसे ही राम गोपाल कुछ पास गया तो उसने देखा कि एक सादू भगवान का मंत्र जपने के साथ हस भी रहे हैं हैरान होकर राम गोपाल ने पूछा अब ठीक हैं? हलाकि राम गोपाल उस सादू को नहीं जानते थे लेकिन सादू ने एकदम से उसका नाम लेकर कहा कुछ खिला दो बाबा से अपना नाम सुनकर राम गोपाल हैरान हो जाता है लेकिन उसने कोई सवाल नहीं किया और सीधा अपना खाने का डिबा निकाल कर उन्हें दे दिया और देखते ही देखते बाबा ने राम गोपाल का सारा खाना खा लिया उसके बाद उस सादू ने कहा बेटा मैं तो सारा खाना खा गया अब तुम क्या खाओगे मुझे माफ करना राम गोपाल ने कहा कोई बात नहीं है बाबा मैं काम के लिए बजार जा रहा हूं तो मैं वहीं कुछ खा लूँगा यह सुनकर उस सादू ने गोपाल को खुब आशिरवाद दिया और भेट के तौर पर एक हतौड़ा दिया राम गोपाल ने कहा आपका आशिरवाद ही काफी है मैं इस हतौड़े का क्या करूंगा इसे आप ही रखिये सादू ने जवाब देते वे कहा बेटा यह मामूली हतौड़ा नहीं है यह जादू हतौड़ा है जो मेरे गुरू ने मुझे दिया था और अब मैं तुझे दे रहा हूँ क्योंकि तुम्हारा दिल बहुत ही साफ है इसका इस्तमाल अच्छे कामों के लिए ही करना और दूसरे के हाथ में इसे कभी मत पढ़ने देना इतना कहकर वे बाबा वहां से अद्रिश्य हो जाते है फिर राम गोपाल अपने हाथों में हतौड़ा लेकर बाजार काम करने के ओजार बनाने से पहले उसके दिमाग में आया कि आज इसी हतौड़े से लोहा पेटता हूँ जैसे ही उसने लोहे पर हतौड़े से चोट मारी वो सीधा ओजार बन गया दूसरी चोट में लोहे के बरतन बन गये अब राम गोपाल समझ गया था कि यह सही में ही जादूई हत वो जो बनाने की सोच के साथ लोहे पर चोट मारता लोहा सीधे वही बन जाता जादूई हतौड़े की वज़े से राम गोपाल का काम जल्दी खत्म हो गया और वो अपने साथ ही उस जादूई हतौड़े को लेकर अपने घर चला गया इसी तरह रोज राम गोपाल उस हतौड़े से जल्दी काम खत्म कर लेता और कई बार जादा बरतन मना कर उन्हें गाओं के लोगों को भी बेच देता धीरे धीरे उसके घर के हालाद पहले से कुछ ठीक होने लगे एक दिन की बात है गाओं का मुख्या उसके घर आया और बोला हम गाओं वालों को शहर जाने में बहुत जादा समय लगता है क्या तुम अपने हतौड़े से गाओं और शहर के बीच आने वाला एक पहाड तोड़ने में हमारी मदद करोगे इससे बीच में एक सड़क बना लेंगे और गाओं से शहर का सफर आसान और छोटा हो जाएगा फिर मुख्या की यह बात सुनकर राम गोपाल ने उस जादू हतौड़े से उस पहाड को तोड़ दिया अब मुख्या और गाओं के लोग बहुत खुश हुए और उसे खुब शावाशी दी पहार तोड़ने के बाद घर लोटते समय लोहार के मन में हुआ कि इस जादू हतौड़े से मेरा काम जल्दी तो हो जाता है लेकिन कुछ जादा फाइदा नहीं होता इसी सोच में डूबे हुए लोहार घर की जाने की जगा दुखी मन से जंगल की तरफ चला जाता है फिर लोहार को वही सादू बाबा उस जंगल में दुबारा दिखाई देते हैं लोहार ने उनने अपने मन की सारी बात बताता है सादू ने कहा इसका उपयोग सिर्फ औजार और बरतन बनाने वह पहार तोड़ने तक सीमित नहीं हैं इससे तुम अपने मन का कुछ भी बना सकते हो और किसी भी कठिन चीज को आसानी से तोड़ सकते हो फिर राम गोपाल ने अच्छे से सादू बाबा से उस जादू हतोड़े का इस्तमाल करने का तरीका सीखा उसके बाद राम गोपाल ने बहुत धन कमाया आज राम गोपाल एक अमी आदमी बन गया था अभी भी वो जब भी जरूरत महसूस होती तो उस जादूई हतोरे का इस्तमाल कर लेता था तो हमें चाहे कोई वस्तु हो या दिमाग इनका इस्तमाल पूरी तरह से करना चाहिए साधी अपने पास मौजूद सामान का मोल समझना जरूरी है व्यर्थ हताश होने की से काम नहीं बनता